निर्णय, जीवन और लक्ष्य प्राप्ति का एक महत्वपूर्ण चरण। फ्रेंड्स, जीवन में कभी-कभी आप उस चीज़ के लिए भी प्रयास करने लगते हैं जिसके बारे में आप निश्चित रूप से जानते रहते हैं कि यह कार्य मैं नहीं करूँगा और मेरे करियर का यह विकल्प नहीं हो सकता है। लेकिन फिर भी दोस्त क्योंकि यह कार्य कर रहे होते हैं तो उस कार्य को भी आप करना शुरू कर देते हैं। और कभी-कभी तो यह भी होता है कि जो आपका ड्रीम है, जो वास्तव में आप बनना चाहते हैं, जो आप करना चाहते हैं, उसे आप नहीं करते हैं। यहाँ पर निर्णय दूसरों को देखकर नहीं, एक बार अपने आप से पूछकर, अपने लक्ष्य को निर्धारित करके और सोच समझ कर ही लेना चाहिए। शुरुआत से पहले कोई भी कार्य अगर आप शुरू कर रहे हैं तो उसके पहले जितनी मर्जी आप विचार कर लें, लेकिन ऐसा भी ना हो कि आप 10 वर्ष तक विचार करते रहें। एक निश्चित समय लें और एक सही निर्णय ले लें। एक बार अगर आपने निश्चित कर लिया तो फिर पीछे आपको नहीं देखना है। कई बार ऐसा भी होता है कि एक निश्चित समय के दायरे में कई सारी परीक्षाएँ होती हैं और आप हर परीक्षा को क्रैक करना चाहते हैं। Is it possible? No. आप सिर्फ एक परीक्षा को क्रैक कर सकते हैं, तो आपको जो बेस्ट वन है उसको चूज करना होगा। आपको बेस्ट वन, जो बेटर वन है, उसको चूज करने के लिए आपको अपने मन से पूछना होगा कि कौन सा कार्य करने में आपको मजा आ रहा है। और एक बार जब आप इस बात से संतुष्ट हो जाएँ कि मेरे करियर के लिए यही सबसे अच्छा विकल्प है, तो सारी एनर्जी आप झोंक दीजिए उस कार्य को प्राप्त करने के लिए, उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए, और सफलता तो 100% आपको मिल के रहेगी। तो फ्रेंड्स, शुरुआत से पहले सोचें, शुरू करने के बाद सिर्फ लक्ष्य प्राप्ति ही विकल्प रखें और पीछे लौट कर कभी भी ना देखें। तारीख है आज की 28 जनवरी 2019। धीरे-धीरे जनवरी भी समाप्त होने को है और एक संकल्प जो मैंने आपको याद दिलाया था पहली जनवरी को, उसे आप याद रखें कि अगर आप स्वयं को नहीं बदलेंगे तो आपकी ज़िंदगी भी नहीं बदलने वाली है। चलिए शुरू करते हैं आज का मॉर्निंग न्यूज़ सेशन। और सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, लोअर पीसीएस के छह सौ बहत्तर पद हैं और इसमें कई बार, हालाँकि पूरा विज्ञापन मैंने डिस्कस किया हुआ है, 30 जनवरी से इसमें ऑनलाइन आवेदन शुरू हो रहे हैं। मात्र 20 दिनों का समय आपको मिलेगा, 19 फरवरी तक आपको यह फॉर्म कंप्लीट कर लेना है। यहाँ पर जो पद रखे गए हैं वो कौन-कौन से हैं? सहायक चकबंदी अधिकारी, सहायक आयतीकरण अधिकारी, विपणन निरीक्षक, खाद्य एवं रसद, पूर्ति निरीक्षक। विपणन निरीक्षक का ये होता है जो है मार्केटिंग इंस्पेक्टर, और पूर्ति निरीक्षक का होता है सप्लाई इंस्पेक्टर। सहायक उद्यान निरीक्षक, अपर जिला सूचना अधिकारी हिंदी, अधिशासी अधिकारी नगर पंचायत और राजस्व निरीक्षक नगरीय निकाय निदेशालय। तो इसमें कई बार कमेंट ये पूछे जा रहे हैं कुछ महिला अभ्यर्थियों की ओर से कि कौन से पद उनके लिए ज़्यादा बेहतर रहेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं बता दूँ कि पुरुष अभ्यर्थियों के लिए सारे पद बहुत ही अच्छे हैं, लेकिन महिला अभ्यर्थियों के लिए मैं क्रमशः बता रहा हूँ कि कौन-कौन से पद उनको सूटेबल रहेंगे। पहले स्थान पे आप रखिए अधिशासी अधिकारी को, दूसरे स्थान पे रखिए आप विपणन विपणन निरीक्षक यानी कि मार्केटिंग इंस्पेक्टर को, तीसरे स्थान पर सप्लाई इंस्पेक्टर, चौथे स्थान पर आप अगर आपकी योग्यता है तो सहायक उद्यान निरीक्षक भी आप रख सकते हैं और पाँचवें स्थान पर इसे आप रख सकते हैं, ठीक है। अपर जिला सूचना अधिकारी, हालाँकि सहायक उद्यान निरीक्षक के लिए बीएससी एजी या फिर जीएससी जेडबीसी से होना चाहिए, यानी कि बायोलॉजी से। और अपर जिला सूचना अधिकारी हिंदी के लिए ग्रेजुएशन में एक विषय हिंदी का होना अनिवार्य है और इंटरमीडिएट में इंग्लिश आपने पढ़ा हुआ हो। और अधिशासी अधिकारी नगर पंचायत के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जब आपकी नियुक्ति हो जाएगी तो उसके दो वर्ष के अंदर अंदर आपको नीलिट से ओ लेवल का डिप्लोमा प्राप्त करना होगा। अच्छा, एक बात और भी, बहुत सारे कैंडिडेट ये पूछते हैं कि उन्होंने बीटेक कर रखा है या फिर एक कोई तीन साल का डिप्लोमा, दो साल का डिप्लोमा उन्होंने कंप्यूटर्स कर रखा है, तो क्या उन्हें ओ लेवल की जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी? तो मैं आपको बता दूँ कि आयोग ओ लेवल को ही मात्र ओ लेवल मानता है, तो इसलिए इस पर कोई भी संदेह नहीं है कि आपको ओ लेवल ही करना पड़ेगा, क्योंकि आर ओ आर ओ दो हज़ार चौदह की जो परीक्षा हुई थी तो उसमें बहुत सारे लोग जो ओ लेवल नहीं थे, समकक्ष योग्यता रखते थे, तो बाद में उनको बाहर भी कर दिया गया था। तो ये वो पद हैं जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। पदों की संख्या आगे लिखी हुई है, इसको आप देख सकते हैं। अच्छा, एक बात और भी आप लोग कमेंट करके बता दीजिएगा कि आप लोगों से कितने लोग गंभीरता से तैयारी करना चाहते हैं, क्योंकि इस चैनल पर अब लोअर पीसीएस की पूरी तैयारी बिल्कुल कंप्लीट तरीके से करवाई जाएगी और इसके लिए पूरा एफर्ट किया जाएगा कि मैक्सिमम सिलेक्शन भी दिया जा सके। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि एक विज्ञप्ति भी जारी की गई है, हालाँकि 26 जनवरी और उसके बाद 27 जनवरी का पेपर प्रकाशित नहीं हुआ था, आज पेपर प्रकाशित हुआ तो ये विज्ञप्ति यहाँ पर दी गई है। ऑनलाइन आवेदन 30 जनवरी शुरू हो रहे हैं, 19 फरवरी तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। फीस बहुत कम है, दो सौ पच्चीस रुपये की रखी गई है जनरल और ओबीसी के लिए। तो फ्रेंड्स, सरकार अपना काम करे ना करे, आप पढ़ाई करें ना करें, कोई भी काम हो ना हो, लेकिन सेंधमारी वाला कार्य उत्तर प्रदेश की परीक्षाओं में चल रहा है और कहीं ना कहीं इसके पीछे जो कानून है उससे लोग निर्भय हो गए हैं। मतलब ये लगता है कि काम करो, कोई मतलब जो कुछ भी होगा देखा जाएगा। सिपाही भर्ती की परीक्षा जो रविवार सोमवार दो दिनों में संपन्न होनी है, तो कल पहले ही दिन सेंधमारी में 27 पकड़े गए। अब 10 से 12 लाख रुपए में तय होता था सौदा। मास्टर माइंड निशांत ने बताया कि अभ्यर्थियों से 10 से 12 लाख रुपए में सौदा तय किया जाता था। उसका गिरोह पूरे प्रदेश में सक्रिय है, जो अभ्यर्थी ढूंढकर परीक्षा दिलाने का काम करते हैं। परीक्षा में बैठाने के लिए सालवर जो है वो बिहार से बुलाए जाते हैं।
फ्रेंड्स, यहाँ पर भय, यानी कि लोगों को डराने के लिए और कानून का पालन करने के लिए भय एक बहुत ही ज़रूरी फैक्टर होता है। प्राचीन काल में जो राजा महाराजा होते थे, वो अपराधियों को कड़ा दंड दे के उसे एक मिसाल बनाते थे। तो निश्चित रूप से अब ये समय आ गया है कि लाखों जो अभ्यर्थी हैं उनके करियर से खिलवाड़ करने वाले ऐसे अपराधियों को एक भयंकर दंड की व्यवस्था होनी चाहिए, ताकि अन्य कोई ऐसा कार्य करने की हिम्मत ना रखे। और इसके लिए एक पॉलिटिकल will power की आवश्यकता होगी और इसके लिए देखते हैं कि शासन और प्रशासन कौन सा कदम उठाते हैं। फिलहाल इस पर बहुत अधिक विस्तार से चर्चा कर, चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि लगभग हर परीक्षा में ऐसा हो रहा है। फिर भी मैं ये मान के चलता हूँ कि अगर 100 सीटें हैं, मैं एक फॉर एग्जांपल बोल रहा हूँ आप लोगों से कि अगर 100 सीटें हैं तो 100 सीटों पर ऐसी धांधलियाँ नहीं होती हैं। इसलिए आप लोग अगर बेस्ट वन बन पाते हैं, सब अपना सबसे बेस्ट एफर्ट अगर आप करेंगे तो निश्चित रूप से आप सेलेक्ट होंगे। जो ऐसे कानूनी दांव पेच होते हैं, कोर्ट की जो आ, मतलब सुनवाई में जो भर्तियाँ अटकी रहती हैं, निश्चित रूप से थोड़ा सा समय लग जाता है, लेकिन फिर भी जो लोग सच्चे दिल से प्रयास करते हैं उनकी जॉब जरूर लगती है। तो जो हमारे सच्चे अभ्यर्थी हैं सभी को बेस्ट ऑफ लक। आप लोग प्रयास करते रहें, ऐसी सूचनाओं से आप विचलित न हुआ करें। जैसी करनी वैसी भरनी, ये लोग अंततः अपने अंजाम तक एक दिन स्वयं ही पहुँच जाएँगे। तो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और अब देखते हैं अगली खबर को। सीजीएल सीएचएसएल 2019 की परीक्षाएँ इस वर्ष नहीं होंगी। सीजीएल 2018 परीक्षा 4 जून से होगी और आपको बता दें कि एसएससी ने अपना कैलेंडर जारी कर दिया है। इसे आप ऑफिशियल वेबसाइट और हमारे Facebook page study with Gyan Prakash पर जाकर देख सकते हैं। 2017-18 की वह परीक्षाएँ जिसकी तिथि घोषित नहीं हुई है, तो आपको बता दें कि 2019 की परीक्षाओं की कौन कहे, 2017 की परीक्षाओं की तिथि अभी तक घोषित नहीं की गई है। एसएससी की ओर से अभी तक CGL 2017 tier four, CHSL 2017 tier three, stenographer grade C एवं D 2018 skill test, junior Hindi translator 2018 की दूसरे प्रश्न पत्र की परीक्षा का अभी तक कोई कार्यक्रम जारी नहीं किया गया है। फिलहाल कांस्टेबल जीडी 2019 के बारे में भी कोई जानकारी प्राप्त नहीं हो रही है और यहाँ पर आप इस वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं कि कौन सी परीक्षाएँ कब कब होनी हैं, ठीक है। और हालाँकि इसके बारे में मैंने कल भी डिस्कस किया हुआ था और कल मैंने आपको पूरा डिटेल बताया था कि कौन सी परीक्षा कब होनी है। अगर आप दोबारा से पढ़ना चाहें तो स्क्रीन का आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर Facebook Page पर आकर आप सारी इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, और एक साल में एक भी भर्ती की जाँच पूरी नहीं, सीबीआई को करनी है यूपी पीएससी की हुई पाँच सौ छियासी भर्तियों की जाँच। 5 मई को दर्ज हुआ था पहला केस। मतलब ये था कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से 5 साल के दौरान हुई भर्तियों की सीबीआई जाँच एक साल में एक भी भर्ती का सच उजागर नहीं कर सकी है। शुरुआती दौर में लग रहा था कि बहुत सारी चीज़ें चेंज होने वाली हैं, बहुत सारे जो जालसाज हैं वो पकड़े जाएँगे, कई प्रभावशाली चेहरे बेनकाब होंगे, लेकिन पूरा साल बीत गया और ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। 31 जनवरी 2018 से जाँच स्टार्ट हुई थी और अब धीरे धीरे दो चार दिन बचे हुए हैं, लगभग एक साल पूरा हो रहा है और अभी तक कोई भी गड़बड़ी सामने पकड़ कर नहीं लाई गई। हालाँकि जाँच में तो ये पता चला कि बहुत सारी गड़बड़ियाँ हुई हैं और ये भी लग रहा था कि बहुत सारे सक्षम अधिकारी इसके पीछे जिम्मेदार हैं, लेकिन अभी तक कुछ भी सामने नहीं आया है और अभी यह माना जा रहा था कि दो से तीन माह में पीछे 2015 भर्ती की गड़बड़ियों के दोषियों का चेहरा सामने आ जाएगा। Lower subordinate R O A R O तथा पीसीएसजे की भर्ती में भी शिकायतों के आधार पर जाँच शुरू कर दी गई थी। चार माह में यानी कि मई तक सीबीआई अधिकारियों ने दावा किया था कि उन्होंने भारी साक्ष्य जुटा लिए हैं। पाँच मई को यूपीपीएससी के खिलाफ पहली एफआईआर दर्ज की गई। इसके बाद यूपीपीएससी में छापा मारकर कई महत्वपूर्ण दस्तावेज़ सील किए गए। कहीं ना कहीं इसके पीछे कुछ न कुछ प्रभावशाली लोगों का हस्तक्षेप रहा होगा, लेकिन उम्मीद रखिए कि सच सच होता है और एक दिन झूठ का मुँह काला ज़रूर होता है। पेपर लीक प्रकरण की न्यायिक जाँच इसी हफ़्ते बात हो रही है। 12 जनवरी 2019 को हुई असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती परीक्षा के तीसरे चरण की परीक्षा के बारे में, जिसके बारे में दावा यह किया जा रहा था कि पेपर लीक हो चुका था और यही वजह थी कि जो दो चरण थे उनके जो आंसर की है वो जारी कर दी गई थी, लेकिन तीसरे तीसरे चरण की आंसर की जारी नहीं हुई है। और अब परिणाम भी जब जाँच हो जाएगी उसके बाद ही आएगा, यानी कि जब जाँच हो जाएगी लगभग पंद्रह दिन में तो उसके बाद फिर रिपोर्ट सामने आने के बाद इसकी आंसर की जारी होगी या फिर निर्णय होगा कि पहले से मतलब पुनः परीक्षा कराई जाए या नहीं कराई जाए। जो कुछ भी होगा ये अभी जाँच के बाद ही स्पष्ट होगा। आगे बढ़ते फ्रेंड्स, और एपीओ भर्ती 2018 में कुल 17 पदों पर आवेदन लिए गए हैं। ऑनलाइन आवेदन सोमवार तक ही होंगे। इसकी परीक्षा 9 जून को होगी प्री वाली, और इसमें पदों की संख्या बढ़ सकती है। एपीओ भर्ती के लिए आवेदन का रजिस्ट्रेशन और परीक्षा शुल्क जमा करने की समय सीमा 25 जनवरी ही थी। इस बार पदों की संख्या महज 17 ही होने के चलते आवेदन कम हुए, जबकि यूपीपीएससी ने कहा है कि पद अभी बढ़ेंगे, क्योंकि 2015 की भर्ती के बाद अब तक तीन साल का अंतराल हो चुका है और इस बीच प्रदेश में रिक्तियाँ भी बढ़ी हैं। 2015 की भर्ती में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से तीन सौ बहत्तर पदों का परिणाम सितंबर 2017 में घोषित किया गया था। यूपीपीएससी के सचिव जगदीश का कहना है कि परीक्षा होने में चार माह हैं और अभी रिक्तियाँ और भी आनी हैं। परीक्षा परिणाम पहले तक आने वाले अध्याचन को भी शामिल किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये थे आज के समाचार और ये सारी चीज़ें आपको अपडेट रखती हैं। एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा कि नकारात्मकता से आपको दूर रहना है। आप अपने लिए कोई नई दुनिया नहीं बना सकते हैं और बुराई से प्रेरित होकर कभी भी बुराई को अपनाना नहीं चाहिए, क्योंकि समय सापेक्ष है। बुराई का अंजाम सदैव बुरा रहता है। आप कितने भी समर्थ हो जाएँ, लेकिन अगर आप गलत रास्ते पर चल रहे हैं तो रावण को सर्वसमर्थ माना जाता था, लेकिन उसका अंजाम भी आप देख सकते हैं।
सच में जीने का और थोड़े से अभाव में भी चमकने का एक अपना अलग ही मज़ा होता है। बने रहिए हमारे साथ लेटेस्ट अपडेट और बहुत सारे शिक्षा जगत की खबरों के लिए, साथ ही साथ बहुत सारे स्टडी मटेरियल के लिए भी। लोअर पीसीएस की तैयारी अगर आप करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि अब तेज़ी से यहाँ पर वीडियो जिसके लिए अपलोड होंगे और कोशिश ये रहेगी कि कोई भी टॉपिक मिस नहीं होना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, have a nice day.